नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सीईटी ग्रुप डी का आपका एग्ज़ाम कब होने वाला है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सभी तरह के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल Netizen Tutor को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़ जाएं। तो दोस्तों, कल मैंने आपको बताया था कि आपका जो सीईटी है वो या तो मई के थर्ड वीक से स्टार्ट होगा और जून के फर्स्ट वीक तक चलने वाला है। लेकिन दोस्तों, आपका जो सीईटी है वो आपका जून में ही स्टार्ट होगा। तो ये बात मैंने आपको कल ही बता दी थी। ग्रुप सी डी की भर्ती के लिए परीक्षा जून में। आइए दोस्तों देखते हैं पूरी न्यूज़। हरियाणा में तृतीय व चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों का कॉमन कैलेंडर होगा। इन पदों पर भर्ती से पहले युवाओं को हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ली जाने वाली कॉमन पात्रता परीक्षा को पास करना होगा। परीक्षा का आयोजन जून में होगा। परीक्षा का आयोजन आपका जून में होगा। भर्तियों व खाली पदों को लेकर विधानसभा में उठे सवालों का जवाब देते हुए मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि तृतीय व चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों की भर्ती में इंटरव्यू सिस्टम पूरी तरह से ख़त्म किया गया है। केंद्र सरकार की नेशनल टेस्ट एजेंसी कॉमन पात्रता परीक्षाओं का आयोजन करेगी। चतुर्थ श्रेणी के पदों के लिए उम्मीदवारों को केवल पात्रता परीक्षा पास करनी होगी। इस परीक्षा की मेरिट सूची में आने वाले युवाओं को सीधे ही विभागों में ज़रूरत के हिसाब से नियुक्ति दी जाएगी। साथ ही दोस्तों, जो आपका ग्रुप सी का एग्ज़ाम होगा उसमें आपका सेकंड एग्ज़ाम भी होगा, उसके बाद ही आपका सिलेक्शन होगा। लेकिन ग्रुप डी में आपका सीईटी के अकॉर्डिंग ही आपका सिलेक्शन हो जाएगा। साथ ही आपका इंटरव्यू का जो सिस्टम है वो हटा दिया गया है और जो आपका नॉर्मलाइजेशन वाला मेथड था वो भी हटा दिया गया है। आपको आपका जो सिलेक्शन है वो सीधे सीधे मेरिट के अकॉर्डिंग होने वाला है। तो दोस्तों, ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है और आप अपनी सीईटी की जो तैयारी है वो अब स्टार्ट कर दें, क्योंकि अब आपको भी ऑफिशियल न्यूज़ मिल चुकी है कि आपका एग्ज़ाम जून में होने वाला है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में।